Hello and welcome guys, मैं हूं आरिफ और आप देख रहे हैं Learnik चैनल। गाइस आज की अपनी इस वीडियो में मैं आपको ऐसे तीन तरीके बताने वाला हूं photoshop के अंदर जिसका यूज़ करके आप किसी भी प्रोडक्ट में shadow क्रिएट कर सकते हैं, और ये तीनों ही तरीके काफ़ी हेल्पफुल हैं किसी भी प्रोडक्ट में shadow क्रिएट करने के लिए। तो इस वीडियो को स्टार्ट टू एंड देखें। इस वीडियो को देखने के बाद आप ईजिली किसी भी प्रोडक्ट में आसानी से shadow क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
तो गाइस मैं आ चुका हूँ photoshop में और यहाँ पे मेरे पास एक ये साइकिल की इमेज है जिसको मैंने पीएनजी कट करके रखा हुआ है। अगर आपको देखना है कि पीएनजी कैसे करते हैं, Background कैसे हटाते हैं, तो मैंने उस पर ऑलरेडी वीडियो बनाई है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ये आपको आई बटन पे भी मिल जाएगा। तो इसकी साइकिल की मुझे shadow चाहिए, तो मैं इसको क्या करता हूँ, सबसे पहले थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ, ठीक है। और छोटा करने के लिए मैंने इसको सिंपली कंट्रोल टी किया और इसको मैं यहाँ पे सेट कर देता हूँ, ठीक है। तो अभी के लिए हम मान लेते हैं कि इसमें जो shadow, जो लाइट आ रही है वो मेरे लेफ़्ट टॉप से आ रही है, ठीक है। और लग भी रहा है इसमें कि यहाँ से मेरा लाइट आ रही है, मतलब कि यहाँ से सन है तो यहाँ से इस पर लाइट आ रही है, तो इसकी जो shadow है वो इस साइड में आएगी। तो अब मुझे अगर इस साइकिल की shadow क्रिएट करनी है तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, तो जैसे मैंने बताया आपको इस लेयर पे मेरे पीएनजी है और इस वाली नीचे वाली लेयर पे ये Background है। तो मैंने ऊपर वाली जो लेयर है मेरी साइकिल वाली, इस पर सिंपली जो आपको बॉक्स दिख रहा है, ठीक है, ये जो आपको बॉक्स दिख रहा है लेयर पे, साइकिल वाली लेयर पे, इस पर आपको क्या करना है, कंट्रोल प्रेस करना है और इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस साइकिल का जो है ऑटोमेटिकली एक सिलेक्शन बन जाएगा। सिलेक्शन बनने के बाद में आपको जाना है यहाँ नीचे एडजस्टमेंट आइकन पे और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा एक सबसे टॉप में सॉलिड कलर का, आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप कोई भी यहाँ से कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं कि आप कभी भी जब भी, भी shadow किसी भी चीज़ में अप्लाई करें तो आप उसमें ब्लैक कलर का, एकदम जेड ब्लैक का यूज़ ना करें। तो इसके लिए मैं इसी इमेज से कलर चूज़ कर रहा हूँ। तो मैंने सिंपली यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ से डार्क कलर ले लिया, ठीक है। और इसको मैं थोड़ा सा और डार्क कर देता हूँ कुछ ऐसे, ठीक है। ये करने के बाद में यहाँ पे ये मेरी आप देख सकते हैं कि एक ये लेयर आ गई और इसके ऊपर ये कलर है, ठीक है। अब मैं सिंपली यहाँ पे करूँगा कंट्रोल टी और कंट्रोल टी करने के बाद में मैं राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे करूँगा डिस्टॉर्ट, ठीक है। और इसको मैं कुछ ऐसे नीचे की साइड लेकर के आ जाऊँगा, ठीक है। अब मैंने एक सिंपल कंट्रोल प्रेस किया और इसको थोड़ा सा मैं ऐसे अपने अकॉर्डिंग सेट कर लूँगा, ठीक है। राइट क्लिक करके आप स्क्यू भी कर सकते हैं, स्क्यू करेंगे तो ये थोड़ा सा कुछ इस टाइप से हो जाएगा। उसके अलावा आप कंट्रोल प्रेस करें तो आप इसको अपने ऐसे मैच करा सकते हैं।
तो जैसे कि मैंने इसको यहाँ पे कुछ ऐसे मैच करा दिया। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, यहाँ एडिट में जाएंगे और यहाँ पे इसको एंटर किया और एडिट में जा कर के आपको ऑप्शन मिलेगा पपेट रैप टूल का। इस पर क्लिक करके भी आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं इसको थोड़ा बहुत, ठीक है। तो जैसे कि मैंने इसको यहाँ पे रखा और इसको मैंने कुछ यहाँ पे सेट कर दिया। यहाँ पे राइट एरो पे क्लिक करेंगे तो ये मेरा यहाँ पे कुछ सेट हो जाएगा। इसको हल्का सा मैं पीछे की साइड कर लेता हूँ कुछ ऐसे, और फिर से कंट्रोल टी किया और इसको थोड़ा सा यहाँ पे मैच कर देता हूँ, ठीक है। अब सिंपली क्या करना है, मेरी ये जो लेयर है इसको मैं यहाँ से कर दूंगा मल्टीप्लाई, ठीक है। मल्टीप्लाई पे जैसे मैं क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं इसमें हल्का सा नीचे का टेक्सचर भी दिखने लगा है मेरी इमेज का। और अब जो है इसकी ऑपेसिटी मैं इसको कर दूंगा अराउंड यहाँ से सेवेंटी परसेंट, ठीक है। सेवेंटी परसेंट करके हम लोग देख लेते हैं एक बार, और एक बार और थोड़ी सी डाउन कर लेते हैं हम लोग, तो I think ये फोर्टी फाइव पे परफेक्ट है इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। अब हम लोग जाएंगे फिल्टर में, और फिल्टर में जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा ब्लर, और यहाँ पे इस ब्लर के अंदर ऑप्शन मिलेगा आपको गॉसियन ब्लर का, ठीक है। जब आपकी शेडो यहाँ पे आपको लग जाए कि आपकी शेडो एकदम परफेक्ट सेट हो चुकी है, इसकी ऑपेसिटी इतनी चाहिए, उसके बाद ही आप यहाँ पे गॉसियन ब्लर का अप्लाई करेंगे। गॉसियन ब्लर पे जाएंगे और यहाँ पे ऑप्शन आएगा कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट का, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लगभग पाँच से छः पिक्सल्स का इसमें ब्लर डाल देंगे। तो जैसे कि मैं इस केस में यहाँ पे डाल दे रहा हूँ फोर या फिर फोर पॉइंट फाइव, ऐसे आप अपनी इमेज के अकॉर्डिंग इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे कि इसमें ज़्यादा ब्लर लग रहा है तो मैं इसको थोड़ा सा कम कर रहा हूँ अराउंड फोर परसेंट, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कि इसमें ये शेडो इसकी बन चुकी है और ये कितना इजी था, किसी भी ऑब्जेक्ट की आप भी इस टाइप से शेडो बना सकते हैं। आप इसकी ऑपेसिटी और भी कम कर सकते हैं, ठीक है। अगर ऑपेसिटी और डाउन करनी है तो जैसे सिंपल ये मेरा स्मार्ट ऑब्जेक्ट बन गया, इस पर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप आ जाओगे तो इसकी ऑपेसिटी और डाउन कर सकते हैं, जैसे थर्टी फाइव, और कंट्रोल एस करेंगे और फिर जाएंगे इसमें तो यहाँ पे ये मुझे शो हो जाएगा। इसके अलावा आप यहाँ से भी इसकी ऑपेसिटी डाउन कर सकते हैं और, ठीक है। तो एक तरीका ये था कि हम किसी भी ऑब्जेक्ट की जो शेडो है वो कैसे क्रिएट करते हैं। अब सेकंड ऑप्शन में चलते हैं हम लोग, सेकंड इमेज पे, कि हम लोग एक दूसरे तरीके से कैसे शेडो ऐड कर सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट में। तो मैं यहाँ पे आ गया हूँ सेकंड फाइल में और यहाँ पे मेरे पास एक बॉटल है जिसमें मुझे नीचे की साइड में यहाँ पे शेडो दिखानी है। तो मैं इस बॉटल को थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ और यहाँ पे इसका ये Background है, ठीक है। यहाँ पे ये बॉटल है। अब मेरे को सिंपली क्या करना है, यहाँ पे ब्रश टूल लेना है। ये जो ब्रश टूल है शॉर्टकट की बी है, और यहाँ पे जो ब्लैक कलर है इसको मैं चूज़ करूँगा हल्का सा ग्रे टोन पे, ठीक है। जेड ब्लैक ना करके हल्का सा मैंने ग्रे किया और यहाँ पे एक नई लेयर लेंगे और नई लेयर देखो आप कि मैंने दोनों लेयर्स के बीच में ली है, ठीक है। ये मेरी Background लेयर है और ये मेरी बॉटल वाली लेयर है, तो इसके बीच में मैंने यहाँ पे नई लेयर ली। यहाँ पे मैंने ब्रश लिया हुआ है और यहाँ पे आप जब ब्रश लेंगे तो यहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिखेगा, इस एरो पे आपको क्लिक करना है या फिर राइट क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे कि अगर मैं इस एरो पे क्लिक करूँ तो भी यही सेम ऑप्शन ओपन होगा।
और या फिर मैं राइट क्लिक करूँ तो भी सेम ऑप्शन ओपन होगा। ये करने के बाद में ये जो आपको एक बॉक्स दिख रहा है, ये जो बॉक्स के अंदर एक सर्कल दिख रहा है, ये आपके जो ब्रश है उसका साइज, उसकी डायमेंशन दिखा रहा है कि उसका एंगल दिखा रहा है कि वो कैसा है। तो अभी अगर मैं ब्रश देखूं तो मेरा ये सर्कल है, लेकिन मेरे को क्या करना है, इसको ऐसे कर देना है कुछ ऐसे। तो आप देखेंगे कि मेरा ब्रश कुछ ऐसा हो चुका है। इसको हल्का सा और कर देते हैं ऐसे और साइज़ थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये मेरा ब्रश कुछ ऐसा है और इसका साइज़ थोड़ा सा और इंक्रीज़ कर देता हूँ मैं, ठीक है। अब मैं सिंपली क्या करना है मुझे, यहाँ पे सिंपल एक बार मैं क्लिक करूँगा इसमें, तो आप देख सकते हैं कि मेरी जो बॉटल की शेडो है वो बन गई है। अब मुझे क्या करना है, एक बार मैं इसको अंडू कर देता हूँ और इसको थोड़ा सा यहाँ पे रख के करता हूँ ये। तो आप देख सकते हैं कि मेरी बॉटल की शेडो बन गई है। अब मुझे इस ब्रश साइज़ को छोटा करना है, तो मैंने सिंपली इसको छोटा किया और एक बार और क्लिक किया ये। अब मैं इसको एक बार और छोटा करता हूँ और कुछ यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि इसकी सिंपल सी एक शेडो बन चुकी है। तो हम किसी भी ऑब्जेक्ट में इस टाइप की शेडो भी बना सकते हैं, ठीक है। अगर मुझे एक और तरीके की शेडो देखनी है तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इस वाली लेयर को अभी के लिए डिलीट कर देता हूँ। इस बॉटल को मैं टिल्ट करता हूँ, यहाँ से कंट्रोल टी किया और इसको कुछ ऐसे टिल्ट कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे मैं एक नई लेयर लेता हूँ और इसको इन दोनों लेयर्स के बीच में रखता हूँ। वैसे ही यहाँ पे ब्रश लेता हूँ और ब्रश जो है मेरा, इसको मैं आपके बार सर्कल कर देता हूँ, एग्जैक्ट जैसे सर्कल होता है, ठीक है। ये करने के बाद में यहाँ पे शिफ्ट प्रेस करूँगा और इसको यहाँ पे ऐसे ड्रैग करूँगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे मेरा एक ऐसे शेप बन जाएगी। आप शिफ्ट जैसे ही प्रेस करेंगे और ऐसे ड्रैग करेंगे तो एक स्ट्रेट आपकी ब्रश फिल हो जाएगा। इसके बाद में आपको करना है कंट्रोल टी और कंट्रोल टी करने के बाद में राइट क्लिक एंड पर्सपेक्टिव, ठीक है। पर्सपेक्टिव पे क्लिक करेंगे और इसको ऐसे इस साइड से दबा देंगे और इसको फिर हम यहाँ पे रख देंगे। आप कितना भी इसको शार्प बना सकते हैं, थिन बना सकते हैं, ठीक है। उसके बाद एंटर करेंगे तो यहाँ पे इसकी शेडो बन जाएगी। अब मैं इस बॉटल को इसके अकॉर्डिंग सेट कर देता हूँ यहाँ पे कुछ ये, और इसकी ऑपेसिटी यहाँ से डाउन कर सकता हूँ अराउंड 75। तो आप देख सकते हैं कि हम इस टाइप से भी शेडो बना सकते हैं। तो मैंने आपको इस वीडियो में तीन तरीके बताए हैं तो किसी भी ऑब्जेक्ट की शेडो को बनाने के। तो आप इनमें से अपने ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग कोई सा भी तरीका चूज कर सकते हैं और अपने प्रोडक्ट में इस टाइप की शेडो बना सकते हैं।
सो आई होप गाइज आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और आपने देखा कि कैसे मैंने किसी प्रोडक्ट की शेडो क्रिएट करी, और ये तीनों ही तरीके काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हैं। अगर आप इन तीनों तरीकों को फॉलो करते हैं तो आप किसी भी ऑब्जेक्ट में आसानी से शेडो क्रिएट कर सकते हो। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है गाइज तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.